नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं Next9news. राजस्थान से लेकर मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से लेकर हिमाचल प्रदेश, इन तीनों ही राज्यों में चर्चाएं जोरों शोरों से हो रही हैं। न सिर्फ कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी बल्कि कांग्रेस के राष्ट्र महासचिव priyanka gandhi vadra को लेकर। जी हाँ, कांग्रेस खेमे में इन दोनों ही दिग्गज महिला नेत्रियों को लेकर चर्चाएं चल रही हैं और जल्द से जल्द अहम फैसला सुनाया जा सकता है कि आखिरकार सोनिया गांधी और priyanka gandhi vadra लोकसभा चुनाव लड़ेंगी या फिर नहीं। इसी बीच देखा जाए जो बड़ी खबर निकलकर सामने आई है वो ये है कि प्रियंका गांधी को मैदान में उतारने की अब तैयारियां तेज होती हुई नजर आ रही हैं। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं Next9news. दरअसल आपको बता दें कि अब जिस तरह से कांग्रेस से जो राष्ट्र महासचिव priyanka gandhi vadra हैं उन्हें लेकर मांग जोरों शोरों से उठ रही है। मांग तो ये तक उठी कि प्रियंका गांधी को अब विधानसभा में जिस तरीके से कमान सौंपी गई उसे देखते हुए लोकसभा चुनाव में अब उन्हें उतारा जाना चाहिए। महिला वोट बैंक को वह बढ़ावा देती हैं। दूसरी ही तरफ यहां पर यह अटकलें तेज हुई कि सोनिया गांधी जो रायबरेली से मौजूदा समय में सांसद हैं, स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के कारण वह शायद ही लोकसभा चुनाव लड़ती हुई नजर आए, उम्र के बढ़ते हुए पड़ाव पर हैं और 2004 से लेकर अब तक वह यहां से सांसद हैं। ऐसे में अब यहां पर न सिर्फ कई दिग्गज नेताओं ने अपनी बात रखी बल्कि प्रियंका गांधी के पति रॉबर्ट वाड्रा भी कहते हुए नजर आए कि प्रियंका को अब मैदान में उतरना चाहिए। इसी बीच देखा जाए तो अब राज्यसभा चुनाव को लेकर सुर्खियों में जिस तरह से आ चुकी हैं सोनिया गांधी, जहां एक तरफ हिमाचल प्रदेश से उन्हें राज्यसभा भेजे जाने की खबरें आ रही थी, लेकिन अब यहां पर कुछ नेताओं का कहना है कि राजस्थान से उन्हें जाना चाहिए। लेकिन दूसरी ही तरफ मध्य प्रदेश से जो प्रदेश अध्यक्ष हैं जीतू पटवारी, वह कहते हैं कि सोनिया गांधी जी को यहां से राज्यसभा जाना चाहिए। 27 फरवरी को राज्यसभा चुनाव होने जा रहे हैं, ऐसे में सोनिया गांधी को पत्र भी लिखकर भेजा गया है मध्य प्रदेश कांग्रेस की तरफ से। लेकिन 27 फरवरी को जो राज्यसभा में चुनाव होने जा रहे हैं उसके लिए दिल्ली में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के आवास पर सोमवार की शाम एक मीटिंग हुई। इसमें सोनिया गांधी को पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की खाली हो रही राज्यसभा सीट ऑफर करने पर चर्चा हुई है। प्रियंका गांधी ने आज तक कभी चुनाव नहीं लड़ा, लेकिन रायबरेली सीट जो कांग्रेस के लिए सुरक्षित मानी जाती है, उन्नीस सौ बावन के पहले लोकसभा चुनाव के बाद से कांग्रेस यहां पर सिर्फ 3 बार ही हारी है, लेकिन सोनिया गांधी यहां पर एक मजबूत दावेदारी पेश करती हुई नजर आई और आज भी सोनिया गांधी मजबूती से यहां पर खड़ी हुई हैं। अब ऐसे में यही देखना होगा कि क्या वाकई में सोनिया गांधी अगर लोकसभा चुनाव नहीं लड़ती हैं तो क्या मल्लिकार्जुन खड़गे प्रियंका गांधी वाड्रा को ही आगे करेंगे? क्या कुछ यहां पर सहमति बनेगी rahul gandhi के साथ प्रियंका गांधी के लिए? यह देखना काफी ज्यादा दिलचस्प होगा। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए Next9news.